नमस्कार, कैसे हैं आप? जी ट्वेंटी के सफल आयोजन ने विश्व में भारत का कद एक बार फिर बढ़ा दिया। प्रधानमंत्री दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता के ग्राफ में सर्वोच्च शिखर पर हैं, वो कंटिन्यूटी तो जारी है, लेकिन दुनिया ने भारत की नई तस्वीर देखी है। दुनिया के सबसे संपन्न बीस राष्ट्रों में सबसे संपन्न पहले नंबर का अमेरिका भी था। एक समय दुनिया के दो तिहाई हिस्से पर काबिज रहने वाला ब्रिटिश prime minister भी और सऊदी अरब जैसे देश के सुप्रीमो भी। लेकिन उसमें एक राष्ट्राध्यक्ष था, ये थे जस्टिन टुडो, सबसे युवा में से एक। लेकिन जब प्रधानमंत्री मोदी उनसे मिल रहे थे तो बॉडी लैंग्वेज दूसरों के अपेक्षा कहीं ना कहीं फर्क दिखाई दे रहा था। मोदी बॉडी लैंग्वेज के मास्टर हैं, मोदी कैमरे के मास्टर हैं, और वही संदेश उन्होंने दे दिया कि कनाडा को क्या करना है आगे। दरअसल भारत पाकिस्तान की गत कनाडा की करना चाहता है, और जब अक्सर आतंकवाद की चर्चा होती थी तो पाकिस्तान परस्त आतंकवाद, लेकिन खुलकर अब की बार भारत के प्रधानमंत्री ने कनाडा से साफ किया कि कनाडा को कनाडा की जन्म की भूमि पर भारत विरोधी आतंकी हरकतों को बंद करना होगा। मोदी जो कुछ भी बोलते हैं बिना लाग लपेट के बोलते हैं। और जस्टिन टुडो के सामने में प्रधानमंत्री मोदी ने साफ किया कि हम कतई इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कनाडा में खालिस्तानी आतंकवादियों को प्रश्रय दिया जाए। कनाडा इससे खुद अपमानित हुआ, कुछ बोल नहीं पाया क्योंकि उसे पता है वो भारत में भारत की ताकत दुनिया के सामने देख रहा था। कनाडा ने यह कहा कि हम अपनी भूमि का इस्तेमाल आतंकवाद के लिए नहीं होने देंगे, लेकिन उसकी ऐसी कौन सी मजबूरी है कि कनाडा में भारत विरोधी गतिविधि लगातार ऐसे ही हो रही है जैसे पाकिस्तान में हुआ करती रही है।
जी ट्वेंटी का की बैठक खत्म हुई और सभी देश के राष्ट्राध्यक्ष अपने अपने देश चले गए। एक कहावत कही जाती है कि बारात जब आती है दरबार पे, लड़की के घर पे, तो उसका जोरदार स्वागत किया जाता है। लेकिन जब बाराती में से कोई एक छूट जाता है, रह जाता है, तो अपमानित महसूस करता है। जानते हैं किस लिए? क्योंकि बारात के समय में तो सबका सम्मान हुआ, तो उसका भी सम्मान हुआ। उस बाराती को काजू किशमिश छावरे खिलाए गए, दूध मलाई चटाए गए, सम्मान किया गया। लेकिन जब बारात चली जाती है तो परिवार अपने काम धंधे में लग जाता है। दरअसल जस्टिन टूडो के साथ ऐसा ही कुछ उसी बाराती वाला हाल हुआ जो खलियर की तरह यहां पड़ा रहे। जी ट्वेंटी की बैठक के बाद सभी देश के राष्ट्राध्यक्ष चले गए, जस्टिन टूडो भारत में ही फंस गए। उससे टूडो और कनाडा को अपनी औकात पता चल गई। दरअसल कनाडा एयरलाइंस का जो विमान जो अपने प्रधानमंत्री को लेकर के आया था, वो उसमें तकनीकी गड़बड़ी हो गई। प्रयास किया गया लेकिन वो उड़ नहीं सका। उसके बाद टूडो उसी होटल में भारत सरकार का बिल बढ़ाने लगे और 36 घंटे तक यहीं अटक गए, सटक गए। जानते हैं उस दौर में प्रधानमंत्री मोदी ने उनका कोई क्या, उन्हें, उनसे, उनसे कोई टेलीफोनिक बातचीत नहीं की। बस यही एक मैसेज प्रधानमंत्री कार्यालय से दिया गया कि भारत के प्रधानमंत्री अपना विशेष विमान उन्हें ऑफर कर रहे हैं, यदि वो जाना चाहें तो भारत के प्रधानमंत्री के विशेष विमान से जा सकते हैं। भारत के प्रधानमंत्री का विशेष विमान आज की तारीख में दुनिया के ताकतवर राष्ट्राध्यक्षों के विमान से ज्यादा आधुनिक और सुरक्षित माना जाता है। कई बार congress ने इस पर उत्पात भी मचाया, उस पर जो भारत लिखा हुआ है उस पे, और ये कि प्रधानमंत्री narendra modi राजशाही करते हैं। दरअसल भारत के प्रधानमंत्री, भारत के उपराष्ट्रपति और महामहिम राष्ट्रपति के लिए विशेष विमान मोदी सरकार के दौर में तैयार किया गया है जो भारत के कद को बढ़ा सके। एयर इंडिया का जो विशेष विमान हुआ करता था उससे अलग अब उस पर भारत लिखा हुआ होता है। उसमें तमाम अत्याधुनिक सुविधा है जो अमेरिकी राष्ट्रपति के विमान में होता है। प्रधानमंत्री मोदी जस्टिन टूडो जैसे हल्के, हल्का इसलिए कह रहा हूं कि पिछली बार भी इनके साथ यही हुआ था। जस्टिन टुडो को औकात बताना चाहते थे कि हम तुम्हें छुड़वा देंगे, क्या जाना चाहते हो, लेकिन टूडो जानते थे कि मोदी ने उनके साथ वो व्यवहार नहीं किया जो दूसरे राष्ट्रों के साथ। कनाडा के सरकार ने इस, इसे मना कर दिया इस ऑफर को, और 36 घंटे के बाद जब कनाडा का भी दूसरा विमान आया, जस्टिन टुडो को लेकर के चला गया और यहां से उनकी विदाई हो गई। लेकिन उन्होंने महसूस किया कि उनका यहां उस कदर सम्मान नहीं हुआ। दरअसल ये संदेश भारत ने दिया उन्हें कि सम्मान पाने के लिए सम्मान के लायक बनना पड़ेगा। लगातार कनाडा एक ऐसी भूमि है जहां खालिस्तानी आतंकवाद को प्रश्रय लगातार दिया जा रहा है, और उसकी वजह यह है कि बड़े पैमाने पर सिख वहां पर हैं, जो उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो खालिस्तानी आतंकवाद को प्रश्रय दे रहा है। कनाडा में भारतीय मूल के 24 लाख भारतीय हैं, जिसमें 7 लाख सिख। बड़े पैमाने पर कनाडाई सिख या यूं कहें एनआरआईज हमारे व्यूअर्स हैं ManishThakur Show के, और उनसे लगातार हमारी बात होती है। उसमें से कई तो ये कहते हैं कि मनीष भाई हम आ रहे हैं भारत, हम आपको अपना पासपोर्ट दिखाएंगे, हमने कई दशक से अपना पासपोर्ट नहीं बदला, भारत के प्रति हमारी अथाह आस्था है। और वो पीड़ित होते हैं, वो रोते कलपते हैं उस खालिस्तानी आतंकवाद से। उन्हें डर लगता है क्योंकि उनकी ताकत, वो जो आतंकवादी है उनकी ताकत बढ़ गई है, और कनाडा में जो आम भारतीय, आम भा-, भारतीय और भारतीय सिख वहां पर जो हैं, उन्हें इस बात की पीड़ा होती है। दरअसल कनाडा के संसद में भी वैसे कनाडाई जो सिख कनाडाई हैं, जो अब वहां की नागरिकता ले चुके हुए हैं, जो खालिस्तान को प्रश्रय दे रहे हैं, उनकी आर्थिक ताकत वहां बढ़ गई है, वो सदन के सदस्य हो गए हैं और वो टूडो सरकार के मददगार हैं, टूडो सरकार के सपोर्ट में है, सत्ता में सरकार में उनकी ताकत है। यही कारण है कि जस्टिन टुडो खालिस्तानी आतंकवाद पर चुप्पी लगाए बैठे और भारत सरकार उन्हें लगातार आगाह करती है। जानते हैं जब कोरोना काल था तो कनाडा उसी ढंग से भीख वैक्सीन के लिए मांगा था और भारत ने बिना लाग लपेट, बिना देर किए कनाडा को वो वैक्सीन उपलब्ध कराई थी।
क्योंकि कनाडा में बहुत बड़ी संख्या में भारतीय मूल के लोग हैं, यह भी एक वजह थी, लेकिन मूल रूप से कनाडाइयों के लिए यह विशेष व्यवस्था की गई थी। कनाडा उसके बाद भी एहसान फरामोश निकला। आज की तारीख में जब भारत में खालिस्तान आतंकवाद खत्म हो चुका हुआ है, तो बीच-बीच में जो आतंकवाद को सुलगाने का काम कनाडा में रह रहे खालिस्तानी उग्रवादी ही कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी जिस तरह से कश्मीर में आतंकवाद का सफाया कर गए, पाकिस्तान को औकात बता करके, उसी ढंग से अब पंजाब से उसे पूरी तरह से सफाया करने के लिए सबसे पहले कनाडा से आतंकवाद को खत्म कर देना चाहते हैं। कनाडा में जो सिख आतंकवादी हैं वो आर्थिक रूप से भी बहुत बड़े पैमाने पर संपन्न है। इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें साफ आगाह किया और पब्लिकली एक तरह से जलील किया। दरअसल कनाडाई prime minister को जलालत की आदत है। पिछली बार जो इंडोनेशिया में ये सम्मेलन हुआ था, उसमें चीनी राष्ट्रपति ने भी इन्हें बहुत ज़बरदस्त फटकार लगाई थी। कहते हैं ना, उम्र के साथ कई बार कुछ अनुभवें आती हैं। कनाडाई प्रधानमंत्री के साथ अक्सर ये देखा जाता है कि उनका व्यवहार बहुत हल्केपन का होता है। पिछली बार भी जब भारत की यात्रा पर आए थे तो कुछ दिन यहाँ रहे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी द्वारा वो लगातार इग्नोर किए जाते रहे। अब की बार प्रधानमंत्री मोदी से या फिर भारत से अपने आप को इग्नोर की फीलिंग को, को लेकर के ऐसा आलम बना कि जब वो कनाडा से वापस गए तो उन्होंने भारत के साथ ट्रेड मिशन को स्थगित कर दिया। एकदम से उनकी ये पीड़ा दिखाई दे रही है, लेकिन उन्हें इस बात का डर है कि जिस तरह से भारत का कद लगातार बढ़ता जा रहा है, उसमें उनके लिए वो परेशानी का सबब बन सकता है। जी ट्वेंटी के में प्रधानमंत्री मोदी ने खुलकर खालिस्तानी आतंकवाद पर बोला और ये कहा कि आपको कदम उठाना पड़ेगा। जस्टिन टुडो ने इसे न, कई बार महसूस किया कि उन्हें नजरअंदाज किया जा रहा, उनकी फजीहत हो रही है। दरअसल ट्रूडो को भी और कनाडा को भी इस बात का एहसास है कि भारत ने जिस तरह से पाकिस्तान को अलग थलग कर दिया है, अछूत बना दिया है, कहीं कनाडा को भी ना बना दिया जाए। और इस बात का एहसास भले ट्रूडो को अपने अनुभव से कम हो, मैच्योरिटी के कारण कम हो, कनाडा को इस बात का विशेष रूप से। उसकी बौखलाहट इस कदर थी कि कनाडा का prime minister भारत के राष्ट्रपति के विशेष भोज में, जो तमाम राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्षों के लिए विशेष भोज का आयोजन किया गया था, उस भोज में 9 तारीख की रात में कनाडाई prime minister अपने आप को अनुपस्थित रहे वो और उन्होंने बहाना दिया कि उन्हें कुछ और काम निपटाना है। दरअसल उन्हें इससे साफ लगता है कि उनकी जलालत किस कदर हो रही थी और ये साफ संदेश prime minister मोदी कैसे दे रहे। जो भारत सऊदी अरब से लेकर तमाम राष्ट्रों को के लिए पलक पावड़े बिछाए हुए था, तो वो पलक पावड़े तो इस गेस्ट के लिए भी बिछाया गया, लेकिन उसे एहसास दिलाया गया कि यदि संबंध चाहते हो तो भारत की शर्तों पर आकर तैयार कर रहना पड़ेगा। कनाडाई सरकार को इस बात की बेचैनी थी कि उनका एक तरह से अपमान हुआ है, पब्लिकली उन्हें आतंकवाद को प्रश्रय देने के लिए आरोपी बनाया गया है, उनका जबरदस्त अपमान हुआ है और दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी शक्ति के द्वारा हुआ है। प्रधानमंत्री ट्रूडो का राष्ट्रपति के भोज में, भारत के राष्ट्रपति के भोज में ना आना मोदी को भी चुभ गया, prime minister मोदी को चुभ गया। और इसीलिए उन्होंने कहा कि भारत के प्रधानमंत्री का, पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी का पुतला बार बार वहां जलाया जाता है। कांग्रेसियों को इस बात की सीख लेनी चाहिए कि प्रधानमंत्री ने सीधे कहा कि इंदिरा जी का, का पुतला हर साल वहां जलाया जाता है और सिख आतंकवाद अक्सर भारत के झंडे जलाते हैं, इस पर आपको कठोर रवैया अपनाना है। ये बदले भारत की तस्वीर है जो ढुलमुल रवैया नहीं अपनाता, जो ठोक करके कहता है कि कनाडा को उसी रूप में करना पड़ेगा जैसे भारत चाहता है। और भारत ने पाकिस्तान के हाथ मरोड़ कर उसके हाथ को पीठ पर रख करके उसकी औकात दिखा दी है। दुनिया में कैसे पाकिस्तान अलग थलग हो गया है, एफएटीएफ कैसे उसे ब्लैक लिस्ट में डालने की तैयारी में है। कनाडा को समझ गया, समझ में आ गया कि एफएटीएफ पर भारत का दबाव बढ़ेगा और कहीं पाकिस्तान से पहले कनाडा आतंकवादी राष्ट्र न घोषित कर दिया जाए। ये पीड़ा, ये परेशानी उसे साफ दिख रही है और इसीलिए भारत के प्रधानमंत्री से अपमानित होने के बाद चुपचाप यहां से वो निकल गए और ये सोचा कि राष्ट्रपति के भोज में ना जाने से वो कनाडाई जनता का दिल जीत लेंगे। लेकिन जो ही फ्लाइट वहां नीचे उतरी कनाडा में, कनाडाई MEDIA ने जम करके जस्टिन टुडो का अपमान किया और पूरी MEDIA में लगातार ये हुआ कि भारत में सबसे ज्यादा अपमानित कनाडाई prime minister क्यों हुए। दरअसल ये संदेश भारत की तरफ से कनाडा को था कि जिस विपदा में भारत ने वैक्सीन के लिए कनाडा को मदद की, कनाडा ने एहसान फरामोशी लगातार की और यदि कनाडा भारत के साथ बेहतर संबंध बनाना चाहता है तो उसे खालिस्तानी आतंकवाद के को जड़ से मिटाना पड़ेगा, उसके गर्भनाल को काटना पड़ेगा। भारत की सख्ती ने कनाडा को साफ संदेश दे दिया है। दरअसल औकात सीधे बता दी गई है।
बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।